Hello friend, welcome to Knowledge Point. आप लोगों का हमारे चैनल में फिर से एक बार स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए एक बकरी में लगने वाले विशेष रोग और घातक रोग को लेकर आए हैं। इस रोग के बारे में इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देंगे। इस रोग के लक्षण क्या होते हैं, इस रोग के कारण क्या होते हैं, इसका इलाज क्या होता है और फिर इसके अलावा इसको हम देसी उपचार से कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, इसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। जैसा कि आप लोगों को पता है, हम अपनी हर वीडियो में कुछ न कुछ देसी उपचार बताते हैं। इस वीडियो में भी आप लोगों को एक देसी उपचार बताएंगे। इसके पहले वाली वीडियो में आप लोगों को बकरी में लगने वाले आफारा रोग के बारे में जानकारी दी गई थी, जिसके लगने से गोट फार्म वालों को बहुत अधिक हानि होती है। इसके अलावा घर में दो चार बकरियां रख रहे हैं, उनमें आफारा हो जा रहा है तो उससे भी हमें काफ़ी हद तक हानि हो सकती है। देखिए, आज हम जिस रोग की बात करने वाले हैं वो है pox in goat, bakriyon ka chechak। इसको अलग अलग जगहों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे अन्य नाम इसका हो गया पॉक्स, दूसरा हमारा है चेचक, तीसरा है गांव देहात में इसको माता या लाल चकत्ता के नाम से जानते हैं। अब हम बात करें इस रोग के कारण की, तो यह एक वायरस जनित रोग है या एक विषाणु जनित रोग है जो एक वायरस के संपर्क में आने से होता है। देखिए, हर रोग जो पशुओं में लगता है, जो मनुष्यों में लगता है, जो पेड़ पौधों में लगता है, गाय भैंस यानी कि किसी भी जीव के अंदर जो रोग लग, हर जीवों में लगने वाले रोग किसी न किसी कारक की वजह से होते हैं। कुछ रोग बैक्टीरिया के द्वारा होते हैं, कुछ वायरस के द्वारा होते हैं, कुछ सूत कृमियों के द्वारा होते हैं। इसी तरह हर रोग के पीछे कोई ना कोई कारक होता है। तो हम बात करें पॉक्स की, बकरियों में पॉक्स रोग जो लगता है वो एक वायरस के द्वारा होता है। अब हम अगली बात करते हैं इस रोग के फैलने की विधि। ये रोग फैलता कैसे है? ये रोग बेसिकली फैलता है बकरियों के संपर्क में आने से, यानी कि अगर कोई बकरी ऐसी है जिसको पॉक्स हुआ है, अगर वो हमारे बाड़े में रह रही है, अन्य बकरियों के साथ रह रही है, तो दूसरी बकरियों में भी पॉक्स फैलता चला जाएगा, चेचक फैलती चली जाएगी। दूसरा हम बात करते हैं हवा के द्वारा। इस रोग के वेक्टर जो होते हैं, कारक जो होते हैं, वायरस जो होते हैं, वो हवा के माध्यम से भी उड़कर एक जगह से दूसरे जगह पर जाते हैं, जिससे हमारी बकरियों को बहुत अधिक हानि होती है, उनमें चेचक रोग देखने को मिलता है। फिर अगर हम अपनी बात करें और ऐसी कौन सी विधियां हैं जिसके माध्यम से ये रोग फैलता है। जैसे मान लीजिए हमारी कोई बकरी है, उसके मुंह में पॉक्स हुआ है, उसके बॉडी में पॉक्स हुआ है, वो किसी पानी को पीती है, किसी चारे को खाती है, तो उसके बाद जब अन्य दूसरे स्वस्थ बकरियां उसको खाती हैं या उसके झूठे पानी को पीती हैं तो उनमें भी ये रोग देखने को मिल जाता है। ओवरऑल ये रोग कैसे फैलता है? हवा के माध्यम से, बीमार बकरियों के संपर्क में आने से, रोगग्रसित बकरियों के झूठे पानी और झूठे चारा खाने से। अब हम बात करते हैं इस रोग के लक्षण की। तो इस रोग का लक्षण दो से चार दिन के बाद, यानी जब हमारी बकरी को संक्रमण हुआ उसके दो से चार दिन के बाद इस रोग के लक्षण दिखाई देते हैं। और वो लक्षण क्या होते हैं? बकरियों के नाक पर, कान पर, मुंह पर, उनके थनों पर लाल चकत्ते दिखाई देने लगते हैं और ये चकत्ते फिर बड़े होकर फूट जाते हैं और घाव का रूप ले लेते हैं। ये इस रोग का लक्षण हुआ। अब हम बात करते हैं रोकथाम की। तो इसका रोकथाम के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, वर्ष पर ईयर प्रति प्रतिवर्ष हम अपने बकरियों को वर्षा ऋतु आने से पहले उनको रोग प्रतिरोधक टीका लगवाएंगे। हम अपनी बकरियों को टीका लगवाएंगे। फिर दूसरा आता है, हम बीमार बकरियों को झुंड से अलग कर देंगे। फिर इसके अलावा आता है, हम रोगग्रसित बकरियों के, यानी ऐसी बकरी जिसको pox रोग हुआ है, उसके बिछावन को, उसके झूठे चारे को, उसके झूठे जल को हम हर तरह से स्वस्थ बकरियों से दूर रखेंगे। अगर रोगग्रसित बकरी मर गई तो उसको हम खुला नहीं छोड़ेंगे, उसको या दफन कर देंगे, गाड़ देंगे या उसको जला देंगे। ये चीज़ हम इसके रोकथाम के लिए कर सकते हैं, जिसके वजह से ये अन्य स्वस्थ पशुओं में नहीं जा पाता है। देखिए, अगली बात हमारी आती है दवा की। तो कौन-कौन सी ऐसी दवाएं हैं जो हम pox रोग में, बकरियों के चेचक रोग में प्रयोग कर सकते हैं। तो दवाइयों की अगर हम बात करें तो इसके लिए सबसे बेस्ट हमारा इंजेक्शन होता है। हम pox रोग के लिए अपनी बकरियों को इंजेक्शन दे सकते हैं, जिसमें पहला आता है ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन। इसको कॉमनली इसका ट्रेड नेम होता है टेरामाइसिन। अगर हमारी बकरी बड़ी है, वयस्क है, तो उसको तीन से चार एम एल देंगे। अगर छोटा बच्चा है तो उसको एक से दो एम एल तक देंगे। फिर इसके बाद दूसरा इंजेक्शन हमारा आता है सेफ्ट्रियाक्सोन। इसको हम सेफ्ट्रियाक्सोन जो होता है ये पाउडर और डिस्टिल वाटर के साथ में आता है। इसको मिलाएंगे तो दस एम एल का हमारा डोज बनता है। तो उस दस एम एल को हम एक वयस्क बकरी को देंगे। अगर छोटा है, छः महीने का है या और भी छोटा है तो हम उसको पाँच एम एल का टीका देंगे। फिर हम बात करते हैं अपना सबसे मेन टॉपिक देसी उपचार। देसी उपचार में हम क्या करेंगे, ऐसी बकरी जिनको चेचक हुआ है, जिनको pox रोग हुआ है और इनके दानों ने घाव का रूप ले लिया है, तो उनके घावों को हम नीम की पत्ती से धुलाई करेंगे। नीम के पत्ती को पानी में उबाल लेंगे, फिर उस पानी से हम बकरियों के घाव को धुला धुलेंगे और फिर धुले हुए घाव पर नीम के तेल और कपूर को लगाएंगे, या सिर्फ नीम का तेल ही लगा सकते हैं। फिर दूसरी बात हम करते हैं <clears throat> उनके घावों को हम फिटकरी के घोल से और फिनॉल से धुलाई कर सकते हैं, जिसके वजह से उनमें संक्रमण कम हो जाता है। और फिर अगर हम बात करें इसमें पिलाने और खिलाने की, तो एक पौधा होता है गांव देहात में जो पेड़ पर चढ़ा हुआ होता है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, पान की तरह से पत्ता होता है जिसको गिलोय बोलते हैं, जिसको गुड़ची बोलते हैं। गुड़ची या गिलोय दो चीज़ के नाम से जाना जाता है। इसकी दवाइयाँ, इसके कैप्सूल भी आते हैं मेडिकल स्टोर पर। गिलोय के डंठल को हम पानी में उबाल लेंगे, एक किलो डंठल को पानी में उबाल लेंगे और उबले हुए पानी को हम अपनी बकरी को देंगे। फिर इसके अलावा आता है बाड़े को <clears throat> एंटीवायरस से सैनिटाइज करेंगे या फिनॉल डाल सकते हैं, अल्कोहल से हम अपने बाड़े को जहाँ पर बकरियों को बांधते हैं, जहाँ पर बकरियाँ रखते हैं, उसको सैनिटाइज करेंगे। फिर दूसरा हमारा आता है बकरियों को लहसुन, हल्दी, चूना, शहद के घोल को चटाएंगे। लहसुन, चूना, शहद, हल्दी को हम एक साथ में मिला लेंगे, उससे एक पेस्ट बन जाएगा, उसको हम अपनी बकरियों को चटाएंगे। फ्रेंड, ये था आज के बारे में चेचक की जानकारी जो बकरियों में लगती है, जिसके वजह से डेयरी फार्म वालों को बहुत अधिक हानि होती है। अगर हम दो चार बकरियां रखते हैं फिर भी हमें बहुत हानि होती है। उम्मीद करते हैं आप सबको पसंद आया होगा। हम अगली वीडियो में आप सबसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।